हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका shail ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। I hope आपको जरूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं।
आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स प्रेशर कुकर में चावल। तो आज हम 500 ग्राम चावल मतलब आधा किलो चावल प्रेशर कुकर में बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है आधा किलो चावल। तो ये डेली रूटीन में जो हम चावल खाते हैं मैंने वही चावल लिया है, अलग से कोई चावल नहीं लिया है। तो जो फ्रेंड्स अगर प्रेशर कुकर में चावल नहीं बनाते हैं तो आप ज़रूर बनाइएगा, इससे समय की बचत होती है, गैस की भी काफ़ी बचत होती है, झटपट बनकर तैयार हो जाता है। तो 5 मिनट में ये आपका आधा किलो चावल बनकर तैयार हो जाएगा। तो सबसे पहले हम चावल को नाप लेंगे। तो आप किसी भी गिलास, कटोरी, कप से नाप लीजिएगा। तो यहाँ मैंने मीडियम साइज़ के गिलास लिए हैं, तो एक गिलास मैंने डाला, ये दूसरा गिलास। अब चलिए देख लेते हैं कि टोटल कितना गिलास ये चावल होता है। तो ये 3 गिलास चावल हुआ, मतलब हमारा आधा किलो चावल हम गिलास से नाप किए तो ये 3 गिलास हुआ। अब क्या करना है कि चावल को हमें एकदम अच्छे से धो लेना है। तो जब भी प्रेशर कुकर में बनाए तो चावल को बहुत अच्छे से धो लीजिएगा। जब तक इसमें साफ पानी इस तरह से ना आ जाए तब तक आपको चावल को एकदम अच्छे से धोना है। तो चावल को मैंने धो लिया। अब लेंगे हम एक प्रेशर कुकर। पानी को मैंने गिरा दिया। अब क्या करेंगे कि कुकर में हम चावल पूरा डाल देंगे अच्छे से। तो चलिए हम चावल डाल देते हैं। 5 मिनट में झटपट से चावल आपका गर्मा गर्म बनकर तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। तो आप अगर नहीं बनाते हैं तो आप ज़रूर बनाइएगा। ऐसे मैंने चावल की बहुत सी वीडियो अपने चैनल पे डाली हुई है, आप देख सकते हैं। 1.5 किलो का, 1 किलो का बहुत सा वीडियो मैंने डाला है, तो आप वहां जाके आपको जो देखना होगा आप देख सकते हैं। तो आज हम जो बना रहे हैं हम आधा किलो चावल का बना रहे हैं। तो पूरा चावल पहले डाल देंगे, इसके बाद इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी मैं आपको बताऊंगी कि कितना पानी इसमें डालना है। तो चावल को पहले अच्छे से डाल लेंगे। तो चलिए फटाफट से चावल को इसमें हम डाल देते हैं और एकदम अच्छे से बनकर तैयार हो जाता है। ना ज़्यादा ओवर कुक होता है ना कच्चा रहता है। बहुत से लोग बोलते हैं कि चावल कच्चा रह जाता है या ज़्यादा पक जाता है, तो ऐसा नहीं होता फ्रेंड्स। हमारे यहाँ तो डेली हम प्रेशर कुकर में ही चावल बनाते हैं, मतलब डेली हमारा आदत हो गया है कुकर में ही चावल बनाने का। तो कभी ऐसा नहीं होता। आप सही नाप करेंगे, सही से सीटी लगाएंगे तो आपका चावल जो है एकदम अच्छे से बनकर तैयार होगा। तो अब इसी गिलास से हम इसमें पानी डालेंगे। तो 3 गिलास चावल के लिए चलिए हम पहले पानी डाल लेते हैं। तो आप देखते जाइएगा, 1 गिलास डाला मैंने, 2 गिलास डाला, ये 3 गिलास डाला, ये 4 गिलास हो गया, और ये 5 गिलास डाला मैंने और आधा गिलास हम और डालेंगे। तो मतलब इसमें हम टोटल 5.5 गिलास पानी हम डाल चुके हैं, 4 गिलास भर के और फिर आधा गिलास डाला मैंने 3 गिलास chawal के लिए। और अच्छे से ऐसे मिक्स कर देंगे। बस अब इसका ढक्कन लगाना है और हमें गैस के ऊपर चढ़ा देना है। तो चलिए इसे हम गैस के ऊपर चढ़ा देते हैं। हाई फ्लेम से थोड़ा हम कम रखेंगे, मतलब मीडियम से थोड़ा सा ज़्यादा हमें रखना है, एकदम हाई फुल मत रखिएगा, हाई से थोड़ा हम कम रखेंगे। और एक सीटी इसमें लगने देंगे, एक सीटी से ज़्यादा इसमें हमें नहीं लगाना है। और फिर जैसे ही एक सीटी लग जाए तो गैस हमें बंद कर देना है। और जब कुकर अपने आप से ठंडा हो जाए इसके बाद ही ढक्कन हमें खोलना है। तो एक सीटी आप देख रहे होंगे इसमें लग गया, गैस को मैंने बंद कर दिया और प्रेशर कुकर को अपने आप से ठंडा होने देंगे। 5 मिनट लगा है फ्रेंड्स, मैंने घड़ी देखी थी, 5 मिनट में हमारा आधा किलो chawal जो है वो बनकर तैयार हो गया। तो प्रेशर कुकर अच्छे से ठंडा हो गया है। अब चलिए इसे खोल लेते हैं। और ये देखिए गर्मा गर्म हमारा जो chawal है बनकर झटपट से एकदम तैयार हो गया। आप इसे गर्मा गर्म खा सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए ना ये ज़्यादा एकदम पका है ना ये कच्चा है, एकदम परफेक्ट जैसा chawal आपको चाहिए वैसा बनकर तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। तो आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो जाता है और एकदम इजी है बनाना। तो ये देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ कितना मतलब इजी तरीके से ये बनकर तैयार हो गया। तो अगर आप नहीं बनाते हैं तो ज़रूर बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि आपका chawal अच्छा बना या नहीं। आप एक बार प्रेशर कुकर में बना लेंगे तो आप फिर भूल जाएंगे अलग बर्तन में बनाना, आप हमेशा प्रेशर कुकर में ही बनाएंगे। गैस की बहुत बचत होती है फ्रेंड्स, आप ज़रूर बनाइएगा इस तरह से। और अगर आपको आज की ये chawal वाली रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब किए बिना तो बिल्कुल भी मत जाइएगा। तो आपको मैं पास से दिखा रही हूँ ताकि आप देख सकें कि ना ज़्यादा ये पका है एकदम से, मतलब गीला नहीं है और ना एकदम कच्चा है, एकदम अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। तो ये 3 लीटर वाला प्रेशर कुकर है फ्रेंड्स। अब इससे ज़्यादा chawal आपको अगर बनाना हो तो 5 लीटर का कुकर आपको लगेगा। तो चलिए फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।